तो दीमार्ट ने अपने रिजल्ट्स से सब की बोलती बंद कर दी, in fact, सब को गलत साबित कर दिया. माक्सिमम ब्रोकरिज फर्म्स एनलिस्ट का जो एस्टिमेट था, वो बहुत जादा खराब था, Q1 के रिजल्ट्स को लेके डीमार्ट के अंदर. उन्होंने काफी बड़ी निगेटिव कमेंटरी भी करी थी, कि रिवेन्यूस के अंदर काफी जादा डेंट पर सकता है, इसलि और सबसे बड़ी बात तो देखे, रिवेन्यू पर हम लोग कर लेते हैं, क्योंकि रिवेन्यू के ऊपर सबसे ज्यादा एक हार्ष कमेंटरी दी गई थी, तो रिवेन्यू के अंदर 95% की तेजी देखने को मिली है, 9800 करोड के रिवेन्यू कलेक्शन है, इस क्वाटर के अ सेशन पर अपनी पोजीशन को बेच के वो निकले होंगे, उन्हें अब यहाँ पर पश्तावा हो रहा होगा, कि शायद अगर वो पोजीशन ना बेचते, तो डेफिनेटली फिर एक बड़े प्रॉफिट की तरफ वो लोग जा सकते थे, क्योंकि कल यहाँ पर उमीर है कि ए आतर 28% की आती भी दिखाई दे रही है, और ऐसे एगर वीक एस्टीमेट्स ना होते हैं, तो शायद यह डिलिवरी परसेंटेज नाचरली भी 40-45% की आसपस जाती भी दिखाई दे सकती थी, जैसे मैं मैं मानता हूँ कि D-Mart एक बहुत अच्छी कंपनी है, फंडमेंटली स् आप से आप देखें, एक अच्छे खासी गिरावट के बाद में इस स्टॉक ने एक डबल बॉटम जैसी फॉर्मेशन करी है, और यह डबल बॉटम की जो फॉर्मेशन है, यह भी आक्छली में तीन महीने के अंदर जनरेट हुई है, तो एक अच्छे खासे फॉल के बाद म तरफ दीमाट जा सकता है, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि यहाँ पर क्लियर बॉटम, डबल बॉटम फॉर्मेशन है, तो यह स्टॉक बॉटम आउट हो चुका है, अब इसके जादा फर्दर नीचे गिरने की चांसे इसके नहीं है, केवल और केवल यहाँ पर यह देखना ह चाहिए या नहीं, देखिए सबसे पहले तो कि लास्ट टेडिंग सेशन पर यह जो दोढ़ाई 3% की तेजी रही है, इसने 200 डेज एक्समेशन बॉविंग एवरेज को निकाल दिया है उपर की तरफ, यानि के स्टॉक अब ऑफीशली एक बुल टेरिटरी में आ गया है, त इस नेक लाइन को ब्रेक कर सकता है, जो 4050 की हमने अभी identify करी है, साथ ही में अगर आप इसके RSI लेवल्स को देखें, तो RSI लेवल्स भी काफी ज्यादा solid मुझे यहां पर आते वे दिखाई दे रहे हैं, जिस टाइप की situations यहां पर देखने को मिल रही है, और RSI लेवल्स करना है, तो किस टाइप से करना है, क्योंकि recently इसने अभी July में मैं आपको date बता देता हूँ, 1st of July से लेके, और अभी तक एक काफी अच्छा move बना लिया है, 1st of July को जो low levels थे, वो तकरीबन 3300 के आसपास के थे, and कल का, यानि के last reading session के जो high levels रहे हैं, वो कहां तक के हैं, दे points की तेजी यहां पर already stock में आ चुकी है, 700 points की तेजी आ चुकी है, तो कल अगर aggression में, excitement में यहां पर buyers आए, तो वो definitely intraday तक profit book करके जा सकते हैं, कल की यानि के previous trading session की जो तेजी है, वो तकरीबन 3% के आसपास आपको देखने को मिल रही है, अगर इसमें 3% से जाधा की तेजी और होती है, तो chances जाधा बनेंगे कि during the trading session यहां पर profit booking आए, और फिर थोड़ा से lower side में यह stock बंद होते वे दिखाए दे, तो अगर आप intraday player है, तो definitely यहां से buy कर सकते हैं, आपका जो stop loss है, वो stop loss देखिए, यहां पर exactly 100 days के exposure moving average पर होना चाहिए, जो अगर मैं यहां पर दि 7941 के हैं, और यहां से अगर मैं target ले रहा हूँ, तो almost 4225 के आपको देखने को मिल सकते हैं, तो एक ही दिन में एक बड़ा move यहां पर expected है कि आ सकता है, जिस type के यहां पर results रहे हैं, उसका जो एक reaction होगा, वो यहां पर आपको देखने को मिल सकता है, तो now, the condition is that कि अगर आप यहां पर breakout को भी play करना चाहते हैं, तो क्या करें, तो देखें, मेरा यह मानना है कि जब यह 4050 के level को decisively cross कर दे, तब आप position बनाईएगा, यानि कि कब कर तो यह कल भी सकता है, लेकिन देखें, जब एक दिन के अंदर बहुत बड़ा move आएगा, और और पहले भी इसके अंद के साथ में, इन stop loss के साथ में positions बनाएंगे, तो एक अच्छा मौका मिल जाएगा, आपको पैसे कमानेगा, क्यों reason बताता हूं में क्या है, जिन लोगों ने यहां से position बनाई होगी, वो एक अच्छे खासे profit में बैठे होगे, और वो traders जो है, आने वाले time में, इसके ऊपर न लग रखने है, intraday में अगर मैं position बना रहा हूं, तो मैं definitely in level से बना सकता हूं, stop loss मैंने बता दिया है, but मैं positionally अगर मैं trade बना रहा हूं, और positionally मैं अपने जो view को ले कर जा रहा हूं, then आप याद रखिएगा कि इतनी बड़ी तेजी के बाद में profit booking आ सकती है, and generally ऐसा होता अब ये previously भी हमने देखाएगी, देखे, जब भी profit booking आती है, वो एक अच्छे खास से आप move के बाद देखने को मलती है, तो aggression में आके position बना के नहीं जाना है, otherwise आप loss में आ सकते हैं, या तो intraday profit book कीजेगा, और दुभारा next correction के अंदर, ये next retest के अंदर आपको position बनानी हों को हावववर काफी अच्छी तेजी हैं पर शिरुवाती session में देखने को मिल सकती है, एक disclaimer देना चाहूँगा, मेरी कोई position डी माट के अंदर नहीं है, कोई भी confusion हो, अपने financial advisor की राय ज़रूर लीजेगा, तभी position बनाईएगा किसी भी stock के अंदर, इस वीडियो में फिलाल इतना है, वीडियो अच्छी लेगे तो तो लाइक को शेयर से रुखीजेगा, में लोगा बहुत जल्दा आप से एक लिए वीडियो में, तिल दिन थेंक्यू, बबाए!